What is PTE? PTE is a Pearson test of English. यह एक computer based English language test है। इसके भी फोर मॉड्यूल्स होते हैं, speaking, writing, reading and listening. लेकिन ये एग्ज़ाम किसी पर्सन के द्वारा चेक नहीं किया जाता। इवन आपकी स्पीकिंग हो, राइटिंग ऐसे हो या रीडिंग हो, इसके मार्क्स आपको कंप्यूटर के द्वारा ही मिलते हैं क्योंकि ये computer based English language test है।
इस जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो PTE का एग्ज़ाम का न्यू फॉर्मेट है वो चेंज हो चुका है, यानी कि 16 नवंबर 2021 से नया फॉर्मेट PTE के एग्ज़ाम के लिए स्टार्ट हो चुका है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि एग्ज़ाम स्टार्ट करने से पहले हमें एक पर्सनल मैसेज रिकॉर्ड करना होता है, जिसको हम पर्सनल इंट्रोडक्शन भी बोलते हैं। तो ये पर्सनल इंट्रोडक्शन का सेक्शन आपको एग्ज़ाम स्टार्ट करने से पहले रिकॉर्ड करना होता है, जिसके लिए आपको एक मिनट मिलता है और इसके कोई भी मार्क्स आपके एग्ज़ाम में ऐड नहीं होते हैं, यानी कि इसका कोई भी स्कोर आपके एग्ज़ाम में ऐड नहीं होगा। तो पहले भी ये मैसेज रिकॉर्ड करने के लिए आपको एक मिनट दिया जाता था और अब नए फॉर्मेट में भी इसके अंदर कोई चेंजेस नहीं हुए हैं, यानी कि आपको पहले भी ये एक मिनट ही मिलता था रिकॉर्ड करने के लिए, अभी भी आपको एक मिनट मिलेगा जिसमें कि आपको अपना पर्सनल इंट्रोडक्शन का मैसेज रिकॉर्ड करना है। पर्सनल इंट्रोडक्शन मैसेज रिकॉर्ड करने के बाद आपका जो सेक्शन आएगा वो होगा स्पीकिंग एंड राइटिंग। तो स्पीकिंग एंड राइटिंग के सेक्शन में हमें पहले 77 से 93 मिनट्स मिलते थे, जिसमें कि हम सारे क्वेश्चंस कवर कर सकते थे। बट नए रूल्स के अकॉर्डिंग आपको speaking and writing section complete करने के लिए मिलेंगे 56 टू 67 मिनट्स। और उसके बाद जो सेक्शन स्टार्ट होता है वो है रीडिंग। रीडिंग के लिए पहले आपको 32 टू 41 मिनट मिलते थे, यानी कि 32 से 41 मिनट मिलते थे वो एग्ज़ाम कवर करने के लिए। बट अब नए रूल्स के अकॉर्डिंग आपको रीडिंग सेक्शन कंप्लीट करने के लिए 29 से 30 मिनट मिलेंगे, यानी 29 टू 30 मिनट मिलेंगे आपको ये सेक्शन कवर करने के लिए। और गाइज रीडिंग के इस सेक्शन के बाद आपको एक ऑप्शनल ब्रेक मिलता था जो कि 10 मिनट का होता था। तो ये एक ऑप्शनल ब्रेक था, अगर आप चाहते हैं तो आप ले सकते थे, अगर आप अपने एग्ज़ाम को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते थे। लेकिन नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग इस सेक्शन को कम्प्लीटली हटा दिया गया है, यानी कि अब आपको 10 मिनट का ऑप्शनल ब्रेक नहीं मिलेगा, आपको जो एग्ज़ाम करना है वो कंटिन्यू ही करना है। तो जैसा कि अब आपके पास ऑप्शन नहीं है ऑप्शनल ब्रेक के लिए, तो अब आपको रीडिंग के बाद स्टार्ट करना होगा लिसनिंग। तो लिसनिंग में हमें पहले 45 टू 57 मिनट्स मिलते थे और अब इसके लिए हमें ओनली 30 टू 43 मिनट्स ही मिलेंगे। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और उसमें देखते हैं कि speaking, writing, reading and listening के क्वेश्चंस में क्या चेंजेस हुए हैं। So guys, speaking and writing section में हमारे पास जो क्वेश्चंस आते थे उसके अंदर हमें सबसे पहले रिकॉर्ड करना होता था पर्सनल इंट्रोडक्शन। सो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि पर्सनल इंट्रोडक्शन में किसी भी तरह का कोई चेंजेस नहीं हुआ है, यानी कि पहले भी आपको एक मैसेज रिकॉर्ड करना होता था और अभी भी आपको एक ही मैसेज रिकॉर्ड करना है। और उसके बाद जब स्पीकिंग सेक्शन स्टार्ट होगा तो सबसे पहले आपके पास आएगा रीड अलाउड। तो रीड अलाउड में भी नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग कुछ भी चेंजेस नहीं हुए हैं, यानी कि पहले भी आपको 6 से 7 क्वेश्चंस मिलते थे, तो अभी भी आपके एग्जाम में 6 से 7 क्वेश्चंस आएंगे।
तो रीड अलाउड के बाद आपके पास सेंटेंस आएगा रिपीट सेंटेंस, जिसमें कि आपको सेंटेंसेस रिपीट करने होते हैं। तो ओल्ड फॉर्मेट में 10 से 12 क्वेश्चन आते थे, उसी तरह नए फॉर्मेट में भी आपके पास 10 से 12 क्वेश्चन ही आएंगे। और रिपीट सेंटेंस के बाद जो सेक्शन आएगा वो होगा डिस्क्राइब इमेज। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास चेंजेस हुए हैं। जो हमारे पास पहले जो क्वेश्चंस आते थे वो 6 से 7 क्वेश्चंस होते थे और अभी नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग हमारे पास जो क्वेश्चंस आएंगे वो 3 से 4 क्वेश्चन आएंगे। तो गाइज आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि अगर टाइम कम हुआ है तो उन लोगों ने क्वेश्चंस को भी कम कर दिया है। यानी कि पहले आपको डिस्क्राइब एन इमेज के लिए 6 क्वेश्चंस का आंसर देना होता था, तो वो अब मिनिमम 3 हो गया है और मैक्सिमम 4, यानी कि पहले आपके पास मैक्सिमम क्या होते थे 7। तो अगर आपका यहाँ पर टाइम कम हो रहा है तो इट मीन्स आपके क्वेश्चंस भी कम हो रहे हैं, तो उसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। डिस्क्राइब इमेज के बाद आपका जो सेक्शन आएगा वो होगा रीटेल लेक्चर। रीटेल लेक्चर में हमारे पास पहले 3 से 4 क्वेश्चन हमें देखने को मिलते थे, जो कि अब 1 या 2 ही देखने को मिलेंगे। यानी कि आपको एक लेक्चर सुनाया जाता है, उसको आपको रिपीट करना है, तो पहले वो 3 से 4 हो सकते थे, जो कि अभी 1 से 2 ही होंगे, या हो सकता है 1 ही हो। आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा कि अगर क्वेश्चंस को कम किया गया है तो आपका टाइम ड्यूरेशन भी बाय डिफ़ॉल्ट कम हो गया है। उसके बाद आंसर शॉर्ट क्वेश्चंस में आपके पास 10 से 12 क्वेश्चंस आते थे, यानी कि आपको एक क्वेश्चन दिया जाता था और आपको शॉर्ट आंसर में उसका एक जवाब देना होता था। तो पहले जो क्वेश्चंस आते थे वो 10 से 12 होते थे, जो कि अभी आपके पास ओनली 5 टू 6 ही होंगे, यानी कि आपको सिर्फ 5 से 6 क्वेश्चंस का ही आंसर करना है। सो आंसर शॉर्ट क्वेश्चन के बाद आएगा summarise written text. So summarise written text में आपके पास 2 से 3 क्वेश्चन आते थे और नए फॉर्मेट में आपके पास आएंगे 1 से 2 question. And write an essay, यानी कि एसे के सेक्शन में कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं, यानी कि पहले हमारे पास 1 से 2 क्वेश्चन आते थे, अभी भी वही फॉर्मेट रखा गया है, यानी कि 1 से 2 ही क्वेश्चन आएंगे। तो हमारे पास जो ओवरऑल चेंजेस है, जो पहले जो क्वेश्चंस आते थे वो 39 टू 48 होते थे स्पीकिंग एंड राइटिंग के सेक्शन में, जो कि अभी ओनली 28 टू 36 ही होंगे। तो गाइज आप यहाँ पर साफ डिफरेंस देख सकते हैं कि अगर आपका टाइम कम हो रहा है तो आपके क्वेश्चंस को भी कम कर दिया गया है, यानी कि पहले आपको ज़्यादा क्वेश्चंस का आंसर करना पड़ता था, अब आपको कम क्वेश्चंस का आंसर करना होगा। उसी तरह जो टाइम एलोकेशन किया गया था स्पीकिंग एंड राइटिंग सेक्शन के लिए, पहले था 77 टू 93 मिनट और अब उसको कर दिया गया है 54 टू 67 मिनट, यानी कि अगर आपके क्वेश्चंस कम हो गए हैं तो आपका टाइम भी कम कर दिया गया है। तो गाइस बेसिकली इसमें कोई फॉर्मेट में चेंजेस नहीं है, ना ही किसी तरह का कुछ ऐड किया गया है, ये ओनली क्वेश्चंस को कम कर दिया गया है। तो स्पीकिंग एंड राइटिंग के सेक्शन में आप 54 टू 67 मिनट में इजीली इस सेक्शन को कवर कर सकते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं PTE के रीडिंग सेक्शन के बारे में कि उसके अंदर क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। तो गाइज रीडिंग के सेक्शन में हम देख सकते हैं कि हमारे पास जो फिल इन द ब्लैंक्स आते थे, जिसमें कि आपको रीडिंग एंड राइटिंग का सेक्शन आएगा, उसमें पहले हमारे पास जो क्वेश्चंस होते थे वो 5 टू 6 होते थे।
और इसके अंदर नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग कुछ भी चेंजेस नहीं किया गया है, यानी कि अभी आपके पास जो fill in the blanks reading and writing के क्वेश्चंस आएंगे वो भी फाइव टू सिक्स ही होंगे। उसके बाद जो सेक्शन आएगा वो होगा मल्टीपल चॉइस मल्टीपल आंसर्स। तो इसमें हमें जो पहले क्वेश्चंस देखने को मिलते थे वो दो से तीन आते थे और अभी आपके पास वो एक से दो आएंगे। हो सकता है आपके पास दो आए और हो सकता है आपके पास एक क्वेश्चन भी आए। इसके बाद आपके पास सेक्शन आएगा रीऑर्डर पैराग्राफ। रीऑर्डर पैराग्राफ के अंदर भी कुछ भी चेंजेस नहीं किए गए, यानी कि पहले भी हमारे पास दो से तीन क्वेश्चन हमें देखने को मिलते थे और नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग भी आपके पास दो से तीन क्वेश्चन ही आएंगे। रीऑर्डर पैराग्राफ के बाद आपके पास जो सेक्शन स्टार्ट होगा वो होगा fill in the blanks reading. तो इसके अंदर भी आप देख सकते हैं कि किसी भी तरह के कोई चेंजेस नहीं हुए हैं, यानी कि पहले भी हमें चार से पाँच क्वेश्चंस कवर करने होते थे और नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग भी हमें चार से पाँच क्वेश्चंस को ही कवर करना है। और रीडिंग के सेक्शन में हमारे पास जो लास्ट सेक्शन होगा वो होगा मल्टीपल चॉइस सिंगल आंसर। इसमें पहले हमारे पास दो से तीन क्वेश्चंस आते थे और नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग हमारे पास ओनली एक या दो ही क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो जो टोटल क्वेश्चंस आपको रीडिंग सेक्शन में पहले देखने को मिलते थे वो पंद्रह से बीस क्वेश्चंस होते थे और अभी हमारे पास जो नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चंस आएंगे वो तेरह से अट्ठारह होंगे, यानी कि minimum thirteen and maximum eighteen. And guys यहाँ भी आप देख सकते हैं कि आपको जो पहले यहाँ पर टाइम मिलता था वो बत्तीस से इकतालीस मिनट यानी कि thirty two to forty one minutes मिलते थे। अभी आपको ये सेक्शन ओनली twenty nine to thirty minute में ही कवर करना है, यानी कि इस सेक्शन में आपको ये ध्यान देना है कि आपके ओनली दो सेक्शन में ही क्वेश्चंस कम हुए हैं, यानी कि multiple choice multiple answer and multiple choice single answer. उसके अलावा fill in the blanks, reorder paragraph and fill in the blanks reading के अंदर आपके सेम क्वेश्चन रखे गए हैं। तो इस रीडिंग सेक्शन के लिए आपको थोड़ी और प्रैक्टिस करनी होगी जिससे आप इजीली इस सेक्शन को भी 29 टू 30 मिनट्स में कवर कर पाएंगे। तो आई होप रीडिंग सेक्शन का ये न्यू पैटर्न आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो गाइज लिसनिंग के सेक्शन में जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास जो फर्स्ट सेक्शन आएगा वो होगा समराइज स्पोकन टेक्स्ट। इसमें हमारे पास जो पहले क्वेश्चंस मिलते थे हमें दो से तीन क्वेश्चंस आते थे और अभी हमारे पास नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग एक से दो क्वेश्चन ही आएंगे, यानी कि पहले मिनिमम टू और मैक्सिमम थ्री क्वेश्चंस थे, अब मिनिमम वन और मैक्सिमम टू क्वेश्चंस कर दिए गए हैं। और उसके बाद जो सेक्शन स्टार्ट होगा वो होगा मल्टीपल चॉइस मल्टीपल आंसर्स। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि हमारे पास दो से तीन क्वेश्चन हमें पहले मिलते थे और अब ये चेंज होकर एक से दो क्वेश्चंस कर दिया गया है। And multiple choice multiple answers के बाद स्टार्ट होगा फिल इन दी ब्लैंक्स। तो फिल इन दी ब्लैंक्स में आप देख सकते हैं किसी भी तरह के कोई चेंजेस नहीं किया गया है, यानी कि हमारे पास जो पहले क्वेश्चंस आते थे वो दो से तीन क्वेश्चंस आते थे और नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग भी आपके पास ओनली दो से तीन क्वेश्चंस ही आएंगे। और इसके बाद जो सेक्शन स्टार्ट होगा वो होगा हाईलाइट करेक्ट समरी। तो हाईलाइट करेक्ट समरी में आप देख सकते हैं कि इसमें भी चेंजेस कर दिए गए, यानी कि पहले जो आपके पास दो से तीन क्वेश्चंस आते थे वो अभी आपके पास ओनली एक से दो क्वेश्चंस ही आएंगे, यानी कि आपको एक से दो क्वेश्चंस को ही कवर करना है। और उसके बाद जो स्टार्ट होगा वो होगा मल्टीपल चॉइस सिंगल आंसर। इसमें भी आप देख सकते हैं कि हमारे पास दो से तीन क्वेश्चंस पहले आते थे और अभी नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग एक से दो क्वेश्चंस ही आएंगे। मल्टीपल चॉइस सिंगल आंसर के बाद स्टार्ट होगा सेलेक्ट मिसिंग वर्ड्स।
तो इसके अंदर भी आपके पास पहले दो से तीन क्वेश्चंस आते थे और इसमें भी चेंज करके एक से दो क्वेश्चन कर दिया गया है, यानी कि नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आपको मिनिमम एक, मैक्सिमम दो क्वेश्चंस को कवर करना है। सेलेक्ट मिसिंग वर्ड के बाद स्टार्ट होगा हाईलाइट इनकरेक्ट वर्ड। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इस सेक्शन में किसी भी तरह का कोई चेंजेस नहीं किया गया, यानी कि पहले भी आपके पास दो से तीन क्वेश्चंस आते थे और अभी नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग भी आपके पास दो से तीन क्वेश्चंस ही आएंगे। राइट फ्रॉम डिक्टेशन में भी आपके पास पहले तीन से चार क्वेश्चंस आते थे और अभी नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग भी आपके पास तीन से चार क्वेश्चंस ही आएंगे। यानी कि इस सेक्शन में अगर हम बात करें तो हमारे पास पहले पंद्रह से बाईस क्वेश्चंस आते थे और अभी उनको घटाकर बारह से बीस कर दिया गया, यानी कि ट्वेल्व टू ट्वेंटी क्वेश्चंस का आपको आंसर करना है। तो गाइस यहाँ आप देख सकते हैं कि पहले आपको पंद्रह से बाईस क्वेश्चंस करने के लिए टाइम दिया जाता था forty five minute to fifty seven minute, तो मिनिमम आपके पास फोर्टी फाइव मिनट्स होते थे, लेकिन अब नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आपको इसमें ओनली थर्टी टू फोर्टी थ्री मिनट ही मिलेंगे। तो गाइज इस सेक्शन में आपको ये देखना है कि आपके जो फिल इन दी ब्लैंक्स हैं, highlight incorrect words and write for dictation के लिए कुछ चेंजेस नहीं किए गए हैं, लेकिन और सभी पार्ट्स के लिए चेंजेस कर दिए गए हैं, यानी कि वहाँ पर आपके पास क्वेश्चंस को कम कर दिया गया है। तो उसके अकॉर्डिंग भी आप ईजिली इस सेक्शन को कंप्लीट कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि PTE के एग्जाम का जो नया फॉर्मेट है उसके अंदर क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। और ये फॉर्मेट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है लास्ट ईयर सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन से, यानी कि अभी आपके पास जो क्वेश्चंस आएंगे, जो फॉर्मेट होगा वो नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आएंगे। सो फ्रेंड्स, एग्जाम देने के बाद आपको जो रिजल्ट मिलेगा उसमें भी कुछ चेंजेस किए गए, यानी कि आपको जो स्कोर कार्ड मिलता है उसके अंदर भी चेंजेस किए गए हैं। तो स्कोर कार्ड में पहले आपके पास आपके प्रोफाइल में आपके लिसनिंग के स्कोर बताया जाता था कि आपको listening, reading, speaking and writing में कितना स्कोर मिला है। और उसके बाद एनेबलिंग स्किल्स में आपके पास ये बताया जाता था कि आपकी grammar, fluency, pronunciation, spelling, vocabulary and written में आपने कितना स्कोर किया है, यानी कि उससे भी आपके स्किल्स का पता लगता था। लेकिन PTE के नए सेक्शन के अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें रिमूव कर दी गई, यानी कि अभी आपके पास सिर्फ स्किल ब्रेकडाउन आपको मिलेगा कि आपका listening, reading, speaking and writing में कितना आपने स्कोर किया है।
If you want to achieve your desired score, please visit Abroad Zone Center. Thank you.